ये है मेरे मम्मी का गाओ और फिलाल हम आए हुए हैं मेरे मम्मी के मासी के गड़ गॉर्निंग सबको गाओ मेरे से गोदर्डी पिछा के मीचे ही सोना पड़ता है पाच मनेक फिर से सो जाती है मेरे मेरे जाती हमें ट्ठाव कर ड्यूदी guys यह संसस्क्ते इजAudो १ख़ तुञे के लिकेस विए हैं कि अधरी थाडियो भुषओ जोगे श्याड़onte अधरे क्यां यह दो इजाooo यह है जारी तोकाव आए नाओ बहुत थंडी है तो वटने का मणिनी कर रहे ब्लैंकेट पर बहार आने का बिल्कुल वन नी कर रहा लें बहुत जाओ करें चा रहे है तिक है वट गई मैं क्योंकि हम को आना अज मंदिर भी आना और जहां पर मैं रहती दीनों कच्पइट से वहां पे बजाना है चल रिफ जया न तेरा मारा स्या जग जीता दिल हारा रशूरे पट्य। को बारें ठेरें सदके में बन जा रा रा रस्या। लेकिन ये रस्या को ने रस्या! और चिकू बभी कोई को अधाई रही गवात वे блढ ने ये व rough लेकी मेरे डेखाा महते मेरे मम्मी पथ्थरू के घर में रगी थी और मेरे मम्मी के जिन्दगी में यह राजकुमार बुले तो मेरे पप्पा और मेरे मम्मी के लाइफ ही बदल गई देखरें यार गाओ की सुभा पे कित्ती बैस्ट होती है एकदम मस्त यहाँ पे उठें आगे आ तो भी एकदम मस्त धूप थंडी थंडी हवा यह सब हम शहर में तो बहुत मिस्करते है यार है कि नहीं चलो भी मैं जारी हो नीचे ब्रश वागेरा करेंगे चाई पीएंगे देखर नगाओ में आने के बाद में कैसे चुप चप चाई बिस्कित खा रहा और घर पे तो ऐसे कुछ नहीं खाता गरूपे नाटक चलते है चौक और दिये वह क्यों रहे तो मैं आगे हुना के बार आज मैंना हैर वाश पी कर लिया देखो क्योंकि हमारे घर पे हाड वा मैं तर्स पर मेकप करके रेड़ी हूँगी सच बताओ तो ये गाओ मैं ना बहुत ठंड है तो इसलिए ना तर्स पर मैं धूप सेखते सेखते में इसका मेकप करूँगी हो गई मैं रेड़ी चलो भी नीचे चलते हो ये प्यारी सी बच्ची मुझसे मिल ले बहुत स्वीट और बहुत क्यूट है और बाते तो इत्ती स्वीट करते है ना चल खाली चिको चल शूस पैन हम बहार जाएंगे है ना है ना ये ले ये ले दे दूसरा पैन दे तेरे बास पहले चे दो पैरे ना अरे वो वाला दे ये वाला ये वाला पैर तो तेरे को ये वाला पैर देने का हाँ दे ना साम दे दे हाँ बस ऐसी आज में ये ना ये ने वाले जूते बहेंगे ना में ममा का गाव देखने वाला है ममा का ये छोटे जगाव मेरे के ना म तच्ची वाफ प्यालाग लेग की तच्चा थे निवशक्ति आयरुवेधिक बाम थोड़स्त तच्चा सोड़ा है देखो एड़टाइजमेंट ऐसे करते गाओं में तच्चा कोक्ला सर्दी सग्ला पड़ा पड़ करने होते ही दे बागा अनि आची किम्मत के दिया रहे पर भाम बेख रहे वह ओ बाम वाले वह रुको जरा में को देखने का च्ची को ने ना पपा की छपळी फेक दी यहांसे क्या है पपा आक की चपणे चंप ले अगल्ट सूड़ के चलय को नीच चंप ली क्या वे इसलाइक सुड़किं सधां को सदो संधर मुझे पीष्ण उतना बैटना शुम्रा मिन लिए घचना आ रहे हके नहीं आप नेए दिखू आअ जूला भी दो पाँ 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 रुपाइचे दू बाँशी एक ला दोने ता ना देखो मैं बेचे लोगे खाव ने बबाँ अधा पाँचे दहाँ भाट को पाँचे करता कस IRA देखा ज़ितले घुका पांचे में देख थे थे 7 रोपेचे दू ला है जूस संद्क नहीं रोपै के अदेखा shit इसले शूला रहता सूलर करने ग pen अन आ भी बेचे हूं LAH परकिंग के दुकान चालू करते हैं अब फाइनली हम लोग आ गये मंदर और यह रास्त में इतनी बड़ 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 किये जा रहे थे कि मैं अपना वीडियो लहीं नहीं पाई लेकिन कोई बात नहीं अब यहना मैं आपको मंदर में लेके चलती हूं आप भी दर्शन करो देवी माता के यह देखो यह रहा देवी माता का मंदर हे देवी माता मेरे मम्मी ने बहुत मैनत की है और मेरे लिए बहुत बड़े सपने देखे हैं मुझे मेरे मम्मी के सपने बोरे करने की ताकत देना जाओ अंदे पपा, बेबी जा रहे हैं, जाओ बेबी मात आवे से तो मुझे ना, कुछ नहीं चाहिए क्योंकि मुझे ना, अल्रेडी है ना, मेरे, मामा पपा मिल गए ना, तो फिर उससे बढ़ा और क्या चाहिए मुझे तो मेरी जो मम्मी आ ना, बच्पन में ये वाले मंदिर में आ ना, पैदल हमारे घर से चल कर आती थी, तो आज आना, मम्मी का सपना पूरा हो गया, हम पूरी फैमिली ये मंदिर में आ गए मैं जब छोटी थी ना, जब मैं नानी के साथ रह जी थी, तो अब तो मैं हमेशा ही मंदिर में आती थी, लेकिन चीकू, कृष्णा, पापा सब को हम ये मंदिर में लेके आए, बहुत खुशी मिलती है चलो हो गया हमारे धर्शन माता के धर्शन करकी बहुत अच्छा लगा और ना, यहां पर मंदिर में ना, बहुत पॉजिटिव वाइब से, मंदिर में आती है ना, बहुत पॉजिटिव पॉजिटिव लगता है चलो आगे हम लोग घर पर दुकान पर चलते हैं दुकान पर सावन बेचेंगे पापा कर दो गाड़ी लोग और ची ने तो बहुत परिशान करके रखा है इत्ता रो रहा है इत्ता रो रहा है पता नी क्या प्रॉब्लम है इसकी चलो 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 जम्दोरा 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 जम्दो लोग दो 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 ला? इत्वरी ज्ट्राबरी चोकलेट ड्लाबरी चोकलेट स्ट्राबरी चोकलेट सांपलेट दूसरे दूगा? दो दो? आपके दो दूँ्टो निगरादिया अज़ आपके लाओ तो आज मैंने एक लाखो की बात जाने हीरा गुटका के साथ ये दूसरा भी कुछ देना होता है पता नहीं ये क्या है आप लोग बताना कमेंट में इतने छोटा होके हीरा खारा ये एं और ये दो अमर रिक्नों देखो चाचा को उमरा पिले ने के लिए है ये लोग चारी है चार रोगो में पैसे देती है तो ये ही रहिचा तो वुकान समाल ले के लिए ने मैं को आदे सु जाद सामन पता है नहीं गोंबड़ा में अदे है नहीं मैं भाबा है क्योंड़े बाब़े यहां पर बाबा पूरी गुटका इसके साथ मुचला भी यह मिलानी के लिए यहां चोट चोटे बच्चे लेकेगा इदना हे इसको आप चोटे चोटे बच्चे हैं तुम्हें को यहां ना आप पता ही नहीं है कि यहां बाखी वैसे बहुत मज़ा रहे है से दुकान चलाने में आप बताओ मैं पर अपने घर पर दुकान खुल लो तो मम्मे बाइद उच के लिए इधर आई तो देखो मम्मे आरती के थाने लेके रेडी हो गई है मामा लोग बैठ जाओ सब बैठ जाओ आरती करने दूसरे मामा क जाने के बाद और दो तीन देन रहने वाली है तो चिको नानी के साथ ही रहेगा यहां पर उसको यहां पर बहुत मज़ा रही है चलो जाड़े हुए बाए मौसी देखो मौसी सिधार होना स्टाट कर देती है मौसी रवड़ूना कान तो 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 तया रहा है हाँ मी चानी ना रहा ह्टी तो रहा है ड़क्टर छी फ्रम जाइपन दुकान विकान समाल माल बील बेच ठीक है तुम बिल्कुल टेंशन मतलो मैं इदर पुरा दुकान अच्छे से समाल लेता सब मैं पूरा तो बीर आ रहा है आप मामा की गर तेको बीज़ दर रहने का है पुरे तो पुरे ते तो अपुरे ते तो दो तिन दिन के आद में ठीक है अरम से अफुल लिंगा करके बैवी बाइ ची ममानी की अच्छे से रहा ह है अच्छे से हैं वा जबर कृट भाइसने की गर पर आ एकृट ऐँज तुक मैए ट्वीन स्वारा क्तिशने। बाई बहुत अच्छा लगा आप सबसे मलेगे थांक्यू सो मच्छ हम आजी गाव में आया अपने वारा इसमें अच्छे स्वागत किया थांक्यू अंकल थांक्यू अंटी थांक्यू अरे रुको रुको वीडियो भी खत्म नहीं हुआ है अभी मुझे जाना जहां पर मैं बच्छपन में रहा करती थी अपना पूरा बच्छपन मैंने जहां पर बिताया और मेरी घम्मी पैदा हुई थी तो चलओ मैं आपको मेरे साथ लेकी चलती हू सुआ देखना चाहूगे तो ये है वो सरकारी कॉल जहां मेरी मम्मी ने अपना पूरा बच्पन बिताया और ये रहा हमारा घर इस घर में मैंने अपने बच्पन के 6 साल गुजारे है मेरी मम्मी इसी गाओ में पैदा हुई यही के पासवाली छोटे से स्कूल में मन लगा के अपने पढ़ाई की और अपने हायर स्टडीस के लिए औरंगवाज शहर आ गई एक छोटे से गाओ की गरीब लड़की जिसके सपने बहुत बड़े थे पर जरूरी नहीं कि सारे सपने पूरे हो और जैसे कि मेरी मम्मी मुझे बताती है कि मम्मा की मुलाकात यहाँ पे मेरे पापा से हुई और क्या आपको पता है मेरे पापा खांदानी पैसे वाले थे और इतने बड़े घर के लड़के को एक छोटे से गाओ से आई एक गरीब लड़की से प्यार हुआ दोनोंने सोचा कि अब लाइफ बहुत स्वीट होगी पर उनको क्या पता था कि ये प्यार में दोनों का घर छूट जाएगा मेरे पापा इतनी पैसे वाले और इकलोते राज को मार थे अपने घर के और अब वो पूने जा चुके थे मेरे मम्मी के साथ एक किराय के घर में जहां दोनों का दो टाइम का खाना भी मुश्किल हो गया वो कहता है ना कि लाइफ का कोई भरोसा नहीं होता कभी भी बदल सकती है तब मेरे पापा ने ही मम्मी की स्टडीस कंप्लेट करवाई और मेरे मम्मी ने भी पापा से प्रॉमिस किया कि एक दिन हम दोनों फिर से अपने फैमिलीस के पास बहुत बड़े बन कर लोटेंगे और तब तक मैं भी तो ममा की पेट में आ गई थी और बस फिर क्या था मैंने फिर से ममा की स्टडीस में ब्रेक लगवा दिया और मेरे पैदा होते ही मेरी नानी का बिल पेगल गया और वो दोड़ी दोड़ी पूने चली आई और मेरी नानी ने देखा कि मेरे मम्मे पापा दोनों को बहुत पढ़ना है और काम करना है उसके बिना कोई फ्यूचर नहीं होगा किसी का और देड़ साल बाद मेरी नानी मुझे भी अपने साथ इसी गाओं में वापस ले आई जहां मैंने अपने बच्पन की 6 साल गुजारे हैं मम्मी ने अपने सारे सपने अपने पास ही रख लिये तो क्या मम्मी का मेरे आखो से सपने देखने का भी कोई हग नहीं? क्या पत्थरों की घर से निकल कर? क्या मेरी मम्मी का लक्जरियस लाइफ पे भी कोई हग नहीं? पापा तो बच्पन से लक्जरियस लाइफ में थी पर अब उन्होंने लक्जरियस लाइफ भी छोड़ती लेकिन मैं मेरी ममा को लक्जरियस लाइफ देना चाहती हूँ मुझे मेरी ममा को दुनिया गुमानी है ममा तो अपने सारे सपने भूल गई और अब वो मेरे आखों से अपने सपने देखती है मेरे लाइफ का एक और बहुत प्यारा सीक्रेट है देखा इस पत्थरों के घर से निकल कर मेरी ममे महलों तक पहुची इसलिए मुझे बहुत बड़ा बनना है और सिर्फ एक बार मुझे ममा को टीवी सीरियल में जाके दिखाना है मैं आप पर आई ना तो मुझे बच्पन का सब यादार है कि मैं बच्पन में कैसे आगं में खेला करती थी, कैसी टीवी देखा करती थी, कैसे वो दिवारों पर लिखा करती थी सब-सब यादार है देखा एक ताइम था ऐसी है ना सेम मेरे भी फ्रेंड्स हुआ करते थे जिनके साथ में मैं गुंगती थी इते तराद हो तुम्ही? हाँ आच्छा बच्पन मैं नो मैं बहुत ऐसे खेला करती ती मिपन इतो तराद होते याद रहा हादे निचाए दाव सानू कर दीवया दिवया दुला कर समये दी? वाल मैं दो बादीवया बादीवया बादीदी तो ये थी मेरी और मेरे ममा की लाइफ की शॉर्ट स्टोरी और हां ममा पापा की फुल फिल्मी लाव स्टोरी फिर कभी बताऊंगे तो चलो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना है जल्दी से इस वीडियो को धेर सारी लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो मिलते हो में नेक्स वीडियो में